तो ये कहता है कि देखो इसमें से कौन सा, इसमें से अगर L और B है तो L plus B की वैल्यू निकालनी है। देखो अगर मैं सम करता हूँ L plus B का, तो L plus B का अगर मैं जोड़ूँ, सिंपल एड है, तो 2.331 में मैं जोड़ता हूँ 2.1, तो अगर मैं इनको ऐड करता हूँ तो 134.4 मिलता है। तो ये जो 4.431 मिला, ये तो एक मैथमेटिकल सम है, ए मैथ्स है। हमें क्या करना है, सिग्निफिकेंट फिगर के हिसाब से सोल्यूशन निकला है। तो सिग्निफिकेंट फिगर में बच्चों हम ये देखते हैं जो एडिशन, हाँ सिग्निफिकेंट फिगर एडिशन और सब्सट्रैक्शन में हमें हमेशा डेसिमल के बाद जो मिनिमम होगा, डेसिमल के बाद मिनिमम होगा, आंसर में उतना ही, मतलब डेसिमल के बाद मिनिमम रहना चाहिए, ठीक है। तो डेसिमल के बाद देखते हैं, तो डेसिमल के बाद इसमें एक सिग्निफिकेंट फिगर है, डेसिमल के बाद इसमें 3 सिग्निफिकेंट फिगर है, डेसिमल के बाद इसमें 2 है, और इसमें तो डेसिमल है ही नहीं। तो डेसिमल के बाद 1 सिग्निफिकेंट फिगर है, तो आंसर में डेसिमल के बाद एक ही सिग्निफिकेंट फिगर आना चाहिए। तो मैं इन दोनों को ड्रॉप करूंगा, तो अगर मैं इन दोनों को ड्रॉप करूंगा तो फाइनल आंसर 4.4 होगा। तो इसका मतलब ये हुआ हाँ इसका मतलब ये हुआ कि अब यहाँ देखो दो जिनका जोड़ होता है उनका डेसिमल, जैसे L के डेसिमल के बाद 3 सिग्निफिकेंट फिगर है और 1 में डेसिमल के बाद ए B में 1 है, तो जब फाइनल आंसर होगा उसमें 1 सिग्निफिकेंट फिगर होना चाहिए डेसिमल के, जिनका सम हो रहा है, तो सी ऑप्शन इसे मैच करता है, जो कि डेसिमल के बाद 1 सिग्निफिकेंट फिगर रखता है।